Entertainment ki Raat episode 2। जी हाँ, तो आज चलिए बात करते हैं कि इसके रिव्यू में हम क्या बात कर सकते हैं, कैसा आज का एपिसोड रहा। सबसे पहले तो आ, हम बात करें भाई करण और तेजस्वी की, है ना, जो इनकी केमिस्ट्री है और जो इन लोगों ने प्रैंक किया है। आ, वैसे ये कहीं ना कहीं पहले से ही ऐसा लग रहा था कि ये प्रैंक है, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि ये सेट पे ऐसे बेहोश हो जाएं और सेट वाले यानी कि कलर्स वाले हमें दिखाएं ये सारी चीज़ें, तो प्रैंक ही था। लेकिन करण जिस तरीके से अग्रेसिव हो रहे थे वो कहीं ना कहीं ऐसा देख के लग रहा था कि भाई इन दोनों का जो है प्यार मोहब्बत वो कुछ ज़्यादा ही है, और करण को सीरियसली गुस्सा आ रहा था। हालांकि बाद में करण को उसको अग्रेशन को इस तरीके से दिखाया और बाद में कहा कि भाई ये भी प्रैंक है, तो इस तरीके से इनका प्रैंक वाला हुआ। उसके बाद से आ, सबसे पहले गौरव आया। गौरव आ, आगे क्या नाम है, गौरव दुबे शायद, अगर मैं करेक्ट हूँ तो आप मुझे करेक्ट कर देना अगर मैं गलत बोल रही हूँ तो। गौरव यार, उसकी कॉमेडी ना मुझे इतनी ज़्यादा पसंद है कि मैं क्या बताऊँ। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि उसके अंदर टैलेंट इतना ज़्यादा है, लेकिन उसको वो चांस नहीं मिल पाता है जो उसे मिलना चाहिए। बहुत अच्छी कॉमेडी करता है यार गौरव, जो आज लेडी गागा की जगह पे जेंट्स गागा बन के आया हुआ था, है ना। आप सब भी एग्री करोगे मेरे से भाई, उसकी कमाल की एक्टिंग करता है वो, कॉमेडी करता है, एक्टिंग मैं कह रही हूँ, कमाल की कॉमेडी करता है। कपिल शर्मा शो में भी आजकल वो नज़र आ रहा है छोटे छोटे चंक्स में, लेकिन मुझे काफ़ी पसंद है गौरव की कॉमेडी। तो आ, उसने सुम्बुल को क्या कहा, चुम्बुल नाक चपटी सी, माथा उठा सा, ऐसा कुछ बोला, लेकिन वो फ़नी था, वो कॉमेडी में था, इस वजह से ऐसा बोला। और भाई, और करण का जो डांस हुआ है जेंट्स गागा के साथ, वो भी कमाल का था। बाद में उसे गैस भी हो गई थी। तो इस तरीके से जो आज का एपिसोड था ऐसा रहा है। उसके बाद हम गेम्स की बात करते हैं कि जो गेम्स खिलवाए गए हैं, वो स्लिप वाला जो बॉल थ्रो करके उसमें डालना था नेट के अंदर, वो काफ़ी एंटरटेनिंग था। मैं कहूँगी वो मज़ा भी आ रहा था उसको देखने में, और फ़नी भी लग रहा था, और उसके अंदर एफर्ट्स करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ रही थी। नहीं तो बाकी बहुत सारे जगहों पे ऐसा लग रहा था कि आ, कुछ लाफ्टर ज़्यादा हो रहा है, मतलब ऑडियंस की तरफ से, ऑडियंस क्या कहूँ मैं, जो ये साउंड डालते हैं लाफ्टर वाला, कि वो ज़रूरी नहीं था। लेकिन जो ये गेम था जिसमें स्लिप होते हुए नीचे आ रहे थे और बॉल थ्रो करनी थी, ये जेन्युइन भी लग रहा था और मज़ा भी आ रहा था इस गेम को देख करके। और अर्चना जो गिरी है आज, है ना, बहुत ज़्यादा गिरी है। और भाई वो सोप था या सर्फ था, कुछ तो पानी था उसका, और उस पर ये चला रहे हैं तो गिरता तो है ही, तो गिरना तो था ही। तो शिव ने लेकिन फिर भी बहुत अच्छा किया। अर्चना ने लास्ट में एक बॉल थ्रो की और शिव की हम बात करें तो शिव ने नाइन बॉल्स थ्रो की थी। वहीं जब सुम्बुल और अर्जुन की बात करें तो सुम्बुल ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, जिस तरीके से वो बॉल पे बॉल थ्रो किए जा रही थी वो काबिल तारीफ़ था और मज़ा आया सुम्बुल को देख के। सुम्बुल, मैं एक्चुअली ये कहूँगी कि बहुत ज़्यादा वो ऐसी चीज़ें होती हैं तो उसको एंजॉय करती है। तो सुम्बुल इस गेम को बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही थी और उसको मज़ा आ रहा था और वो बड़ी शिद्दत के साथ कर भी रही थी, तो वो नज़र आया और सुम्बुल ने back to back ball throw किए हैं। वहीं अर्जुन बिजलानी की बात की जाए तो अर्जुन ने स्टार्टिंग में तो नहीं वो पकड़ पाए, लेकिन बाद में बहुत अच्छा अर्जुन ने भी बॉल थ्रो किया है और टेन टेन बॉल दोनों के हुए थे। बाद में फिर ड्रॉ हो गया और वापस से ये दोनों गर्ल्स को करना पड़ा, यानी कि अर्चना को और सुम्बुल तौकीर को। वहाँ पे भी सुम्बुल तौकीर जीत गई और काफ़ी अच्छा लगा। सुम्बुल ने फाइव बॉल्स डाली। वहीं अर्चना की बात की जाए तो अर्चना ने तीन डाले। और ये जो गेम था ना, मुझे इस पूरे Entertainment शो का जो आज का एपिसोड था उसमें सबसे बेस्ट लगा है ये जो गेम था, शिव, अर्चना और अर्जुन और सुम्बुल, ये जो पेयर बने थे काफ़ी एंटरटेनिंग था। उसके बाद बात की जाए तो वापस से करण कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश आते हैं जिनको डेट पे भेजा गया है और वो जो डेट थी वो शॉक वाली डेट थी। भाई करण के दोनों हाथों पे शॉक लगा दिए गए थे, मतलब वो बैंड लगा दिया गया था जिसमें शॉक था। और करण को डेट पे लेके जाना था तेजा को और बाकायदा रेडी करके लेके जाना था। और जिस तरीके से करण ने रेडी किया है तेजा को, उसकी लिपस्टिक कहाँ से कहाँ गई है और उसके हेयर, लेकिन फाइनली इनकी डेट हुई है। आ, क्या खिलाया, केक खिलाया है करण ने, चाय भी पिलाई है और बाद में इनका जो हग रोमांस हुआ है वो आप सभी ने देखा ही होगा अगर एपिसोड देखा है तो। तो करण और तेजस्वी का भाई सभी ये कह रहे हैं कि ये इतना बिजी हैं करण और तेजस्वी कि इनके पास टाइम नहीं है कि ये कभी तो रोमांस कर ले, है ना, इनके पास टाइम नहीं है। तो उसके लिए ये सेट पे आप सभी ने देखा कि हर टाइम ये साथ में ही थे, एक दूसरे के साथ ही थे, तो आप सभी ने देखा होगा, मुझे पता है। फिर वहीं बात की जाए, ये वाला हो गया फन राउंड, क्या था, करण तेजस्वी का। उसके बाद अर्चना, हाँ, उसके बाद अर्चना को डांस करना था तो फिर पठान वाले गाने पे डांस हुआ है, जो मैं जो पठान, तो इस पे डांस हुआ है। इस पे तेजस्वी सुम, तेजस्वी कह रही हूँ मैं, Sumbul Shiv बहुत अच्छे से डांस करते हुए नजर आ रहे थे। और पुनीत पाठक, आप सभी को पता है कि पुनीत कोरियोग्राफर है, तो पुनीत काफ़ी अच्छा करता है। और वहीं हम शिव की बात करें तो वो भी जान डालता है अपने डांस में, और सुम्बुल का तो आप सभी को पता ही है। और अर्चना तो पूरे मज़े कर रही थी, वो किसी भी जगह थी तो वो पूरे फुल फॉर्म में थी और मस्ती के मूड में थी। और अर्चना ने बहुत अच्छे से शो को आ, किया है, मैं ये कहूँगी।
उसके बाद से क्या हुआ है, लास्ट वाला क्या था, हाँ फिर ये जो विनर्स थी, अर्चना ने कहा है कि नहीं नहीं बीच में ये वा, ये वाला भी तो पार्ट हुआ है ना, जहाँ पे शिव को, शिव के ऊपर वो बेल्ट लगा के और खींच के जो रबड़ वाला था, उसको पता नहीं क्या बोलते हैं, मुझे नाम नहीं पता उसका, जो खींच के और जो आ, शिव को छोड़ के और लग रही थी शिव के चेस्ट पे, भाई वो बड़ा वैसा था, दर्दनाक था और शिव को उस पर हंसना था। शिव ने कहा हाँ मेरी आई ने कहा है कि मैं बहुत हंसमुख हूँ, तो इस तरीके से पहले हर्ष ने किया, फिर सुम्बुल ने किया। सुम्बुल कहती मैं भी करूँगी, मैं भी करूँगी, क्योंकि सुम्बुल आप सभी को पता है कि बहुत इंजॉय करती है इन सब चीज़ों को, तो सुम्बुल ने इस तरीके से ये बोला और सुम्बुल ने भी किया। फिर वहीं अर्चना आती है, अर्चना कहती है मैं करूँगी, लेकिन और अर्चना के आपने फेस एक्सप्रेशन देखे, वो <laughs> दोनों दांतों को जिस तरीके से बिठा के वो कर रही थी, शिव बोलता है अर्चना कम से कम अपने फेस एक्सप्रेशन तो सही कर ले, कम से कम एक्सप्रेशन सही करेगी तो हंसी भी आएगी, लेकिन अर्चना को नहीं। और तो और अर्चना ये कह रही है तूने मंडली बनाई बिग बॉस के अंदर, <laughs> सुम्बुल करिए ये बिग बॉस ख़त्म हो गया बंद कर, कहती नहीं नहीं पहले मेरी बात होने दो यहाँ पे, बिग बॉस के अंदर मंडली बनाई, मेरे हाथ का खाना खाया और मेरे लिए ही पता, कुछ तो बोला उसने, तो पता नहीं अर्चना वहाँ पे सीरियस बोल रही थी या फ़न के लिए बोल रही थी, लेकिन हाँ अर्चना ने ऐसा कुछ बोला और भाई शिव को लगी और शिव कहता है भाई बहुत गलत गलत जगह पे लग रही है, बहुत तेज़ लग रही है, और वाकई में उससे लगी होगी चोट, लेकिन ये फ़न के नाम पे ऐसा करते हैं तो कोई बात नहीं। उसके बाद से अर्चना को फिर एक, अर्चना का फिर एक सपना था और वो था कि बिग बॉस के जो दो यहाँ पे विनर्स हैं, बाकी तो सब लूज़र हैं। अर्चना ने कहा बाकी तो सब यहाँ पे लूज़र हैं, सिर्फ दो ही यहाँ पे विनर हैं। तो दो विनर कौन, तो तेजस्वी प्रकाश और रुबीना दिलैक। तो इन दोनों के बीच में भी आ, कोई मुकाबला होना चाहिए और वो मुकाबला कैसा हुआ है आप सभी ने देखा ही होगा कि आइज़ पे इनके बैंड लगे हुए थे और पिलो से इनको एक दूसरे को मारना था और वहाँ पे रुबीना और तेजस्वी दोनों अपना अपना कर रही थी और वो सही था। तो इस तरीके से Entertainment ki Raat मैं ये कहूँगी कि हाँ फ़नी तो है, लेकिन आ, कुछ चीज़ें हैं जो थोड़ा सा ओवर लग रही है बस, बाकी कुछ चीज़ें काफ़ी एंटरटेनिंग है। मैं गेम्स की अगर बात करूँ तो गेम्स मुझे ज़्यादा एंटरटेनिंग लग रहे हैं रेदर देन आप ये जो बिना मतलब क्या लाफ्टर ये लगा रहे हैं, मुझे वो थोड़ा सा नहीं समझ में आ रहा है। बाकी मुझे गेम्स सही लग रहे हैं क्योंकि गेम्स में ये जेन्युइन कर रहे हैं और इनकी जो रियल पर्सनैलिटीज़ है वो दिख के आ रही हैं। बाकी तो वैसे ये स्क्रिप्टेड होता ही है। तो ओवरऑल अगर बात करूँ मैं आज के एपिसोड की तो मुझे वो जो गेम था सुम्बुल अर्जुन और सुम्बुल अर्जुन और शिव अर्चना, ये वाला गेम काफ़ी एंटरटेनिंग लगा। और वहीं मैं बात करूँ गौरव गौरव दुबे, जो वो जेंट्स गागा बन के आया था, वो उसका भी आ, मुझे काफ़ी एंटरटेनिंग लगा क्योंकि आ, गौरव की कॉमेडी मुझे काफ़ी अच्छी लगती है और उसके अंदर बहुत पोटेंशियल दिखता है मुझे गौरव के अंदर। तो इस तरीके से आज का जो एपिसोड था वो एंटरटेनिंग था। कहीं कहीं चीज़ें ऊपर नीचे थी, लेकिन चलो इतना तो चलता है। जब आप एक शो बनाते हो डेढ़ घंटे, दो घंटे का तो अगर आपको फिफ्टी परसेंट चीज़ें अच्छी लगती हैं तो वहीं टेन परसेंट चीज़ें आपको थोड़ी सी ऐसे डिसअपॉइंट से भी लगती हैं तो कोई बात नहीं। तो चलिए अब ये तो रही मेरी बात। अब आप लिखिएगा कि आपको क्या कहना है आज के शो के बारे में। आज जो सबसे बेस्ट पार्ट आपको लगा वो कौन सा लगा? और सब मुझे लिख के जाइएगा। सर, सभी के बारे में बताइएगा मुझे, करण तेजस्वी के बारे में, अर्जुन सुम्बुल की बॉन्डिंग के बारे में, शिव सुम्बुल की बॉन्डिंग के बारे में, अर्चना के बारे में और रुबीना दिलैक के बारे में, पुनीत हर्ष, इन सभी के बारे में आपको जिसके लिए भी जो भी लिखना होगा अपनी राय कमेंट सेक्शन में दी कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में यानी कि कल तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखो, गुड नाइट।